madhya pradesh में विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने पूरी कमर कस ली है। दिल्ली से लेकर भोपाल तक मैराथन बैठक और बड़े नेताओं के दौरे चल रहे हैं। बुधवार की शाम दिल्ली में बीजेपी केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई। मीटिंग में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को madhya pradesh के चुनाव प्रभारी व केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने राज्य के जमीनी हालात की जानकारी दी। इधर अमित शाह एमपी के दौरे पर आने वाले हैं। मीटिंग में madhya pradesh के चुनाव प्रभारी केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने एमपी में विधानसभा चुनावों के लिए राज्य की ग्राउंड रिपोर्ट के साथ प्रदेश के अहम मुद्दे भी बताए। बैठक में महासचिव बीएल संतोष, केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव, नरेंद्र सिंह तोमर, संगठन महामंत्री हितानंद शर्मा भी शामिल हुए। बाद में मोदी शाह ने सीएम और अध्यक्ष के साथ फिर से बैठक की। भाजपा ने madhya pradesh के अलावा छत्तीसगढ़ की विधानसभा सीटों को ए, बी, सी और डी श्रेणी में बांटकर चुनाव अभियान चलाने का फैसला लिया है। पीएम नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में बुधवार को पार्टी मुख्यालय पर हुई केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में इन चारों वर्गों की सीटों पर चर्चा हुई। पार्टी श्रेणी के हिसाब से सीटों को लेकर अलग-अलग रणनीति बनाकर चुनाव लड़ेगी। ए श्रेणी में वो सीटें हैं जहां पार्टी को हर बार जीत मिली है। बी में एक या उससे ज्यादा बार हारी हुई सीट, सी में दो या दो से ज्यादा बार हारी सीट और डी श्रेणी में कभी ना जीती जा सकने वाली सीटें हैं। ये पहली बार है जब चुनाव की घोषणा से पहले ही पार्टी ने प्रोएक्टिव मोड में आकर सीटों के समीकरणों, उम्मीदवारों के नामों पर मंथन शुरू कर दिया है। अमूमन चुनाव की घोषणा के बाद पार्टी केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक बुलाकर उम्मीदवारों के नाम पर मंथन करती थी। कमजोर और हारी सीटों को लेकर मजबूती से काम करने की रणनीति बनाई गई है। इन सीटों पर प्रत्याशियों के चुनने के लिए फॉर्मूला जल्द ही तैयार किया जाएगा। इस बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का 20 अगस्त को एमपी का दौरा तय हो गया है। वो इस दिन भोपाल में अहम बैठक करेंगे, बड़े नेताओं से रिपोर्ट लेकर गाइडलाइन देंगे। इसके बाद ग्वालियर में प्रदेश कार्य समिति की बैठक में शिरकत करेंगे। ये भाजपा के इस कार्यकाल की आखिरी कार्य समिति होगी। मीटिंग में 1200 से ज्यादा पार्टी के नेता शामिल होने वाले हैं।
madhya pradesh में होने वाले आगामी विधानसभा चुनावों को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। कुल उनतालीस उम्मीदवार घोषित कर दिए गए हैं। ये वो सीटें हैं जो भारतीय जनता पार्टी के लिए आकांक्षी सीटें थीं, यानी वो हारी हुई सीटें जिनमें कि अभी भारतीय जनता पार्टी का कोई भी उम्मीदवार विजय नहीं हुआ है लंबे समय से, या वो सीटें अब भारतीय जनता पार्टी के पास नहीं हैं। ऐसी उनतालीस विधानसभा सीटों को छांटा गया था। जो केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई थी, उस बैठक में ये सीटें फाइनल हुई हैं और इनके उम्मीदवारों पर चर्चा हुई थी और अब उम्मीदवारों की पहली सूची जारी हो गई है। कहीं ना कहीं ये कांग्रेस को देखते हुए, जो क्योंकि कांग्रेस भी ऐसी कमज़ोर सीटों पर निगाह लगाए हुए है और उन पर एक रणनीति तैयार कर रही है, मगर भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवारों की पहली सूची जारी करके एक मास्टर स्ट्रोक जड़ के बढ़त बना ली है। कहीं ना कहीं बहुजन समाज पार्टी ने सबसे पहले सात प्रत्याशियों की सूची जारी की थी और अब भारतीय जनता पार्टी ने उनतालीस प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है।
इन सूचियों में खास नामों की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी ने भोपाल से अगर हम देखें तो दो विधायक कांग्रेस के जो अल्पसंख्यक समुदाय थे यानी मुस्लिम वर्ग से थे, भोपाल मध्य से आरिफ मसूद थे, जिसमें कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने पूर्व विधायक ध्रुव नारायण सिंह को मैदान में उतारा है। अब ध्रुव नारायण सिंह इससे भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार होंगे और कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि आरिफ मसूद को ही कांग्रेस टिकट देगी। ऐसे में मध्य विधानसभा में कांटे का मुकाबला हो सकता है। भारतीय जनता पार्टी में केंद्रीय नेतृत्व के साथ साथ जो स्थानीय नेतृत्व यानी प्रदेश के नेतृत्व हैं, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, बी डी शर्मा और संगठन के पदाधिकारी, उनके साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी के अमित शाह, जो कि चाणक्य माने जाते हैं राजनीति के, उनके द्वारा ये पूरी सूची फाइनल की गई है। और इस सूची में कई चौंकाने वाले भी नाम हैं तो पूर्व मंत्री के भी नाम हैं, मगर जो नाम है उन पर कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ने विश्वास जताया है और कहीं ना कहीं ये मान के चल रही थी कि इन हारी हुई सीटों पर पहले से उम्मीदवार घोषित करके इनको अपने पक्ष में किया जा सकता है। देखना यह है कि चुनाव में अब ये क्या नतीजा मिलता है, ये तो चुनाव के परिणाम के बाद ही मालूम पड़ेगा, मगर भारतीय जनता पार्टी ने कहीं ना कहीं उम्मीदवार घोषित करके बढ़त लेने की पूरी कोशिश की है। कैमरामैन मनीष के साथ भारत एक्सप्रेस के लिए भोपाल से अजय भटनागर।